ओम शांति। आज 8 फरवरी 2022 है और प्यारे बाबा ने हम बच्चों को सतयुग की याद दिलाई कि जैसे आदि में सदा गृहस्थ आश्रम था, उसी प्रकार हमें भी अपना घर गृहस्थ पवित्र अर्थात आश्रम की तरह बनाना है। और बलिहारी एक बाप की है तो केवल बाबा के ही गुणगान गाने हैं। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, हर खजाने को स्वप्रति और सर्व प्रति कार्य में लगाने वाले अनुभवी मूरत भव। बाबा ने हम बच्चों को बतलाया कि समाने की शक्ति के आधार से हम हर खजाने को स्वयं में धारण कर सकते हैं, स्वयं के प्रति भी प्रयोग करें और दूसरों की सेवा में भी लगाएं। अनुभवी मूरत बनने की विधि है सुनना, समाना और फिर कार्य में भी लगाना। जैसे हम ज्ञान की कोई बहुत अच्छी बात सुनते हैं, हमें बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब तक हमने उस ज्ञान की पॉइंट को समाया नहीं है, कार्य में नहीं लगाया, तब तक हम अनुभवी मूरत नहीं कहला सकते। जैसे हम सुनते हैं कि बहुत अच्छा फ़ोन मार्केट में आया है, उसके बहुत अच्छे फीचर्स हैं, हमने सुना, फिर हम उसको अपने पास भी ले आए, अपने पास रख लें, ख़रीद लें, लेकिन जब तक हमने उसको यूज़ नहीं किया, उन फ्यूचर उन फीचर्स को कार्य में नहीं लगाया, तब तक हम अनुभवी नहीं हुए उस फ़ोन के भी। तो इसी प्रकार ज्ञान तो हम बहुत सुन रहे हैं, ज्ञान अच्छा भी लगता है, हम कहते भी हैं, वर्णन भी करते हैं कि Aaj ki Murli बहुत अच्छी थी, ये बात तो बहुत ही शक्तिशाली बनाने वाली है, लेकिन अगर वो बात स्मृति में रहे ही ना, हम भूल जाएं मुरली सुनकर, वो हमने अपने अंदर समाई ना हो, तो फिर वो शक्ति हमें प्राप्त नहीं हो सकती। और समाने के बाद जब स्मृति में आती है, उसके बाद उसे कार्य में भी लाना, अर्थात एक्शन में भी लाना, यूज़ करना, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। तो हम अवश्य ही आज इस बात पर ध्यान दें विशेष कि आज जब हम मुरली सुने, कोई भी ज्ञान की बात सुने, तो केवल सुनने तक ना रहे, उसको समाएं और फिर कार्य में लगाएं। ओम शांति।